दोस्तों आज हर इंसान सिर्फ पैसे के पीछे भाग रहा है ये बुरी बात नहीं है लेकिन अपनी सेहत के साथ समझ होता ना हो कब जड़ातर लोग काम के चलते अपने शरीर का ख्याल नहीं रख पा रहे हैं जिसके वज़ा से हर दूसरा व्यक्ति किसी ने किसी विमारी से रहा है टेक्नलोलोजी के इस जमाने में जड़स ज़्यादा वक्त कंप्यूटर मोबाइल में अपना ज़्यादा टाइम मिताते हैं जिसे कारण आखों में कमजोरी एक ही जगा पर लंबे टाइम तक बैठे रहने से मुटापा अनिंद्रा हार्ट से दूरी समस्या आम हो ग शिम्मूनियों ने खसकस और दूद का वर्णन आयलविद में विस्तार से किया है यह पूरी तरह से प्रक्रतिक है आईए देखते हैं खसकसा दूद किस तरह बनाना है कम लेना है और से क्या क्या फायदे होते हैं आप एक से डेड़ चमच खस-खस को थोड़ी से पानी में से पहले पी लिजे आप चाहिए तो है मिसरी की जगा शहत भी मिला सकते हो दोस्तों अगर आपको शरील में कहीं हुआ दर्द है जोड़नमें या फिर कमर में दर्द हो तो इसका 7 आपके लिए रामबाना थावित होगा इसका 7 से शरीर में कहीं भी दर्द नहीं होता रात को नींद नहीं आने के कारण अगर आप परिशान हैं तो रात को सुने से पहले इसका सेवन करना शुरू कर दीजे यह नीद लेने के लिए प्रेरित करेगा भरपूर नीद आएगी सुबह आपका चेहरा खिला रहेगा अगर आपको सांस लेने में तकलिफ हो रही हो तो खस-खस और दूद का सेवन करें खासी को खत्म करके सांस के समस्या से नेजा देलाता है गुर्दे की पत्री के लिए भी आप इसका सेवन कर सकते हो कि दिन में से परिशान हो तो चींदा ना करें इसके सेवन से जुरियां गायब होने लगेगी चैहरा गलू करेगा यह स्कीन में हमेशा नमी बनाया र प्रादा करता है और शरीर को नई अर्जा प्रदान करता है इसे लेने से खुझली से रहत मिलती है यह पेट में बढ़ने वाली गर्मी को शांथ करता है अगर आप मानसिक तनाव से गुजर रहे हैं तो इसका सेवन लाबदायक है इसके से आप हमेशा तनाव मुक्त रहें सर्दित जुकाम को कम करने में भी ये मदद करता है ब्लड प्रेसर के मरीज के लिए खस-खस का सेवन काफी फादेमंद है इसके सेवन से शरीर में खुल की कमी दूर होती है और इनीमिय से बचा जा सकता है जिन भी भाई-बैनों को शारेरी कमजोरी है हमेसा थाकान लगे रह लग पहें